Assalamu alaikum dear learners and welcome in topic number 15 which is about how to become an entrepreneur. आप भी सोच रहे होंगे कि हमने आपको बताया कि Entrepreneur की डेफिनेशन क्या है, एंटरप्राइज क्या होती है, Entrepreneurship एज अ डिसिप्लिन किस तरह से इमर्ज हुआ, आपने Entrepreneur बनना है तो किन किन बातों का ख्याल रखना है, फैसला किस तरह से करना है और आपके Entrepreneur बनने की जो एक फायर है उसको कितने मल्टीपल सोर्सेज से मोटिवेशन मिल सकती है। अब हम यहाँ तक आ गए हैं कि how to become an entrepreneur और यही इस एक वीडियो का एजेंडा है कि हम वो तमाम वेज डिस्कस कर सकें जिन रास्तों से गुजर के आप Entrepreneur बन सकते हैं। अच्छा, इसमें मुख्तलिफ मिथ्स होती हैं। फॉर एग्जांपल, ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि आप Entrepreneur सिर्फ तब बनते हैं जब आप अपना एक बिल्कुल नया वेंचर फ्रॉम स्क्रैच अपना कारोबार शुरू करते हैं, सिर्फ उस सूरत में आप एंटरप्रेन्योर्स बन सकते हैं। या फिर लोग अक्सर समझते हैं कि अगर आपका बिजनेस मॉडल, आपका आइडिया बहुत यूनिक होगा तो ही आपको Entrepreneur कहा जाएगा। या फिर ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि अगर आपका फैमिली बिजनेस है तो आप अपने अपना फैमिली बिजनेस ज्वाइन कर लिया है तो ही आप Entrepreneur बन सकते हैं। और एक मिथ और है, और वो मिथ ये है कि जो ज़्यादातर एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो सोल प्रोप्राइटर होते हैं, यानी वो एक अकेला अपना बिजनेस फ्रॉम स्क्रैच शुरू करता है और उसी एक इंसान को, उसी एक मर्द या औरत को हम Entrepreneur कहते हैं। ये सारी बातें दुरुस्त नहीं हैं। लाइकवाइज हम अक्सर समझते हैं कि अगर आप इंजीनियर हैं तो आप किसी इंजीनियरिंग फर्म में काम करेंगे, अगर आप डॉक्टर हैं तो ऑब्वियसली आप अपना क्लिनिक ओपन करेंगे या किसी हॉस्पिटल में अपनी सर्विसेज देंगे, या आप केमिस्ट हैं या फिर आप एक बिजनेस स्कूल के ग्रेजुएट हैं या आपने सोशल साइंसेस पढ़ी है तो आपको तो नौकरी ही करनी चाहिए। ऐसा दुरुस्त नहीं है, क्योंकि एकेडमिक स्पिन आउट भी होता है। एकेडमिक स्पिन आउट का मतलब ये होता है कि ज़्यादातर लोग किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे होते हैं या किसी एक डिसिप्लिन में पढ़ रहे होते हैं और उसी दौरान उनकी मुलाकात किसी ऐसे इंसान से हो जाती है, किसी ऐसे बिजनेसमैन से हो जाती है या किसी ऐसे टीचर से हो जाती है जो उसको एक अच्छा बिजनेस आइडिया दे देता है और वो अपनी तालीम कंप्लीट करने की बजाय वो अब किसी अपनी तालीम को छोड़ते हैं और किसी इंडस्ट्री में चले जाते हैं और वहाँ पर अपनी किस्मत आजमाते हैं। आपको इंटरनेट के ऊपर ऐसी बहुत सी कहानियाँ मिलेंगी कि जिसमें आप देखेंगे कि बहुत से ऐसे एंटरप्रेन्योर्स जो इस वक्त ग्लोबली अपना बिजनेस करते हैं वो किसी ना किसी यूनिवर्सिटी या किसी ना किसी स्कूल के ड्रॉप आउट थे।
इसमें दोनों ऑप्शंस होती हैं। एक inside out approach. Inside out approach वही है जो मैंने आपको अभी बताई। आप इस वक्त यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, आप Entrepreneurship का ये कोर्स पढ़ रहे हैं और आप वीडियो देखते हुए आपको कोई एक बात क्लिक की और वहाँ से आपको एक आइडिया आया और उस आइडिया को लेकर आप थोड़ा अपना एजुकेशन से ब्रेक लेते हैं और उस आइडिया को लेकर मार्केट में जाते हैं और कोशिश करते हैं कि वो आइडिया डेवलप हो मार्केट में और आप आहिस्ता आहिस्ता अपना बिजनेस उस पूरे मॉडल के ऊपर डेवलप करें और अपना कारोबार शुरू कर दें। एक अप्रोच होती है आउटसाइड इन अप्रोच। मिसाल के तौर पर आप यूनिवर्सिटी नहीं पढ़ते या उस एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में आप नहीं पढ़ते, आप कहीं जॉब कर रहे हैं, आपको एक बिजनेस आइडिया आया और आपको लगा कि वो मार्केट के अंदर बिजनेस आइडिया कामयाब हो सकता है और यूनिवर्सिटी के अंदर कोई इंक्यूबेशन सेंटर है, सो आप अपना बिजनेस आइडिया उस इंक्यूबेशन सेंटर में पिच करते हैं, आपका आइडिया जो है वो सिलेक्ट हो जाता है और आप उस यूनिवर्सिटी के बेशक स्टूडेंट ना हो लेकिन आप उस उनके इंक्यूबेशन सेंटर को ज्वाइन कर लेते हैं। इसी तरह अगर आप प्रोफेशनल हैं, कहीं जॉब कर रहे हैं या किसी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और आपको उस इंडस्ट्री का बहुत एक्सपीरियंस हो जाए तो भी आपको बहुत से ऐसे आइडियाज़ मिल जाते हैं। सो, कहने का मकसद ये आ जाता है कि क्या आप अपना ख़ुद का आइडिया लेकर आएंगे तो Entrepreneur होंगे, क्या आप इंजीनियर, डॉक्टर या बिजनेस ग्रेजुएट होंगे और आपके पास कोई डिग्री होगी तो Entrepreneur नहीं बन सकते, या फिर आप स्क्रैच से ही अपना बिजनेस करें, डेवलप करें, कोई अपनी नई प्रोडक्ट डेवलप करें तो ही Entrepreneur बन सकते हैं। The answer is no, you have multiple ways जिनसे गुजर के आप Entrepreneur बन सकते हैं। सबसे पहला तो वही है जिसकी हम बार बार बात कर रहे हैं, you can create your own venture. आप अपना कारोबार बिल्कुल छोटे पैमाने से फ्रॉम स्क्रैच अपना अपने कारोबार का आगाज़ आप खुद करते हैं, ठीक है। और इस वक्त जितने भी इंक्यूबेशन सेंटर्स हैं उसमें जितने भी इंक्यूबेटीज़ हैं एक्चुअली वो यही काम कर रहे हैं। They are trying to develop their own ventures. वो अपना ब्रांड बना रहे हैं, अपना बिजनेस बना रहे हैं, अपना बिजनेस मॉडल बना रहे हैं। सेकंड ये है कि आप एक चलता हुआ कारोबार भी तो ख़रीद सकते हैं। आपने बहुत सी जगहों पे देखा होगा कि चलता हुआ कारोबार बराए फ़रोख्त। आप एक बाइंग, जो एक चलता हुआ बिजनेस है अगर उसको बाय करते हैं तो भी एक Entrepreneur हैं। फिर उसके बाद जो थोड़ा सा आसान है, that is family entrepreneurship. आपने अपनी एजुकेशन मुकम्मल की और उसके बाद अपना फैमिली का आके बिजनेस ज्वाइन कर लिया। आप अपनी फैमिली का बिजनेस ज्वाइन करते हैं तो भी आप Entrepreneur बन जाते हैं, क्योंकि आप रिस्क भी ले रहे हैं, आप रिसोर्सेज को बंडल और रीबंडल भी कर रहे हैं, आप मार्केट में अपनी चीज़ भी बेच रहे हैं, आप लोगों को नौकरियां भी दे रहे हैं। So you are an entrepreneur.
उसके बाद ये बहुत से लोग डिबेट करते हैं कि जो फ्रेंचाइजिंग का बिज़नेस है, जो फ्रेंचाइजर्स बनते हैं, क्या वो Entrepreneur हैं कि नहीं हैं। अगर आप Entrepreneur की करेक्टरिस्टिक्स को देखें कि वो रिस्क लेते हैं, वो रिसोर्सेज को बंडल रीबंडल करते हैं, वो लोगों को जॉब देते हैं, तो वाई नॉट अगर आप किसी भी फास्ट फूड रेस्टोरेंट की एक फ्रेंचाइज ख़रीद लें तो भी आप Entrepreneur हैं। और अगर आप किसी एक रजिस्टर्ड या स्टॉक एक्सचेंज लिस्टेड कंपनी के बहुत ज़्यादा शेयर्स भी ख़रीद लेते हैं तो भी आप एक Entrepreneur ही हैं। सो, आपने अपना ये माइंडसेट चेंज करना है कि अगर आप स्क्रैच से बिज़नेस शुरू करेंगे तो ही एक Entrepreneur हैं, ऐसा नहीं है। आप अपना वेंचर या आप अपना एग्जिस्टिंग चलता हुआ कारोबार जो है बिज़नेस वो भी बाय करें, आप अपना फैमिली बिजनेस ज्वाइन कर लें, आप किसी की फ्रेंचाइज ख़रीद लें या फिर किसी कंपनी के शेयर्स ख़रीद लें, बेसिकली आप Entrepreneur बन जाते हैं। अब ये जितने भी आपको हमने तरीके बताए हैं Entrepreneur बनने के, इन पर वन बाय वन डिटेल में बात करते हैं अपनी आने वाली वीडियोस में।